Hello everyone, so very good afternoon to all of you. Praveen Chaudhary यानी कि आपके पीसी बाबा का आप सभी लोगों को वापस से तहे दिल से नमस्कार। सो फाइनली जून 2024 के जो आपके एग्जाम है वो हो चुके हैं कंप्लीट, ठीक है। और भाई साहब अगर मैं इस वीडियो के बारे में बात करूंगा तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला वीडियो है। द रीजन बीइंग कि 90% बच्चे एग्जाम हो जाने के बाद में ऐसी गलती करते हैं जिसकी वजह से उनके 2 या 3 महीने नहीं बल्कि पूरा का पूरा एक साल जो है वो यहाँ पे हो जाता है बर्बाद। से कैसे बर्बाद हो जाता है और उससे बचने के लिए हमें क्या यहाँ पे करना चाहिए, तो इसके लिए अपन ये बात जो है वो यहाँ पे करेंगे। तो वीडियो को आप आगे तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले एक और इंपॉर्टेंट वाली चीज जिसके लिए कल से लेके आज तक मुझे बहुत सारे बच्चों के मैसेज जो है वो आ चुके हैं। दो मेन कंसर्न है। सबसे पहला ये कि सर हमारे क्लासेस की वैलिडिटी जो है वो खत्म हो चुकी है, तो अब ऐसे केस में हम क्लासेस को कैसे देखें। और दूसरा सर बोले ओल्ड सिलेबस वाले जो बच्चे हैं उनका ये कहना है कि सर बोले हमारा ये आखिरी अटेम्प्ट था और मैंने एक ही ग्रुप का एग्जाम जो है वो दिया था, अब कंपलसरीली मुझे न्यू सिलेबस में कन्वर्ट करना होगा, तो ऐसे केस में मैं यहाँ पे क्या करूं। तो भाई साहेब आपके लिए यहाँ पे CSCARTINDIA जो है वो बहुत ही अमेजिंग वाली जो चीज है वो यहाँ पे लेके आए हैं। सबसे पहले अगर मैं उन बच्चों के बारे में बात करूं जिनकी क्लासेस की वैलिडिटी क्या हो चुकी है, खत्म हो चुकी है, तो भाई साहेब आप अपनी क्लासेस का जो रिन्यूअल होगा वो करवा सकते हैं चार हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए पर ग्रुप के हिसाब से। और अगर आपका बोथ ग्रुप का रिन्यूअल होगा तो इसके लिए आपको सात हजार चार सौ निन्यानवे रुपए जो है सिर्फ यही पे करने होंगे और आप अपनी क्लासेस को रिन्यू जो है वो करवा लेंगे, ठीक है। सर इसमें क्या मिलेगा हमको, तो इसमें अगर मैं बात करूंगा तो आपकी जो क्लासेस है उसकी वैलिडिटी जिस दिन आप अपनी क्लास को एक्टिवेट करोगे वहां से लेके आपको एक साल की वैलिडिटी जो वो मिलने वाली होगी। दूसरा सर जो अभी मई 2024 का बैच जस्ट अभी स्टार्ट हुआ है 10 तारीख को ही, यानी कि आज ही के दिन पे, इसकी जो लेटेस्ट रिकॉर्डिंग होगी वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। और जब तक के अगले एक साल तक के लिए आपकी वैलिडिटी रहने वाली होगी तो वहां पे जो भी नेक्स्ट वाली बैचेस आपके आने वाली होगी उनकी जो रिकॉर्डिंग है वो रिकॉर्डिंग भी आपको वहां पे प्रोवाइड जो है वो की जाएगी। इसके अलावा अगर आपको वीकली टेस्ट जो है वो ज्वाइन करना है तो ट्रिपल नाइन पर ग्रुप के हिसाब से वीकली टेस्ट को आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर मैं बूस्टर के बारे में बात करूं तो उसके लिए भी ट्रिपल नाइन पर ग्रुप जो है वो आपको पे करना होगा। और जो बूस्टर क्लासेस आपकी होंगी इनको आप यहाँ पे ज्वाइन जो है वो कर सकते हैं। Got the point. अब उन बच्चों के बारे में जो कि एग्जिस्टिंग वाले स्टूडेंट हैं या तो ओल्ड सिलेबस में थे और आपका जो अटेम्प्ट है वो अब खत्म हो चुका है, अब आपको न्यू में क्या करना है, शिफ्ट करना है किसी एक ग्रुप के लिए और या फिर दोनों के लिए। और या फिर आप न्यू सिलेबस वाले बच्चे थे जिसने एक ही ग्रुप का एग्जाम जो है वो दिया था और अब बोले भाई साहब मेरे को अगले ग्रुप का एग्जाम जो है वो यहाँ पे देना है, तो भाई साहब क्योंकि आप CSCARTINDIA के एग्जिस्टिंग स्टूडेंट हैं तो ऐसे केस में आपके लिए यहाँ पे तीनों अलग-अलग क्लासेस के लिए रिकॉर्डेड वाला, Live Batch वाला और Live Premium Batch वाला जो ऑप्शन होगा, सिंगल ग्रुप के लिए अगेन 5000 यानी कि चार हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। Live Batch के लिए अगर मैं बात करूंगा सिंगल ग्रुप में तो पांच हजार नौ सौ निन्यानवे और Live Premium Batch की बात अगर मैं यहाँ पे करूंगा तो छह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। वहीं पे अगर मैं बोथ ग्रुप के बारे में बात करता हूं तो यहाँ पे सात हजार नौ सौ निन्यानवे फॉर रिकॉर्डेड, आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे फॉर the Live Batch और नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे for the Live Premium Batch जो है ये आपको यहाँ पे पे करना होगा। और करंट बैच जो आपका होगा उसका एक्सेस आपको यहाँ पे मिलेगा, जिसमें कि अगर मैं ग्रुप वन के बारे में बात करूँ तो ये जो क्लास आपकी है ये आज से यानी कि टेंथ ऑफ जून से ही स्टार्ट हुई है। और अगर मैं ग्रुप टू के बारे में बात करूँगा तो ये आपकी स्टार्ट होगी कब से, फर्स्ट ऑफ अगस्त से। सर लेकिन रिकॉर्डेड में, Live Batch में, Live Premium Batch में से क्या-क्या फर्क रहेगा, क्या डिफरेंस होगा? तो भाई साहब इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको रजिस्ट्रेशन करने के अलावा एक और वीडियो का लिंक जो है वो दिया गया है, जहां पे आपको पूरा डिटेल्ड कंपैरिजन बताया गया है कि रिकॉर्डेड, लाइव और Live Premium Batch के बीच में क्या डिफरेंस वहां पे होगा और किसमें कौन सी कौन सी चीजें जो है वो आपको यहाँ पे मिलेगी। ध्यान दीजिएगा कि आज का जो डेट है वो है आपका टेंथ ऑफ जून, तो ट्वेंटियथ ऑफ जून तक का आपका जो ये ऑफर है ये आपके लिए क्या रहेगा, वैलिड रहने वाला होगा। ठीक है सर, प्रोसीजर क्या है पेमेंट करने के लिए, तो उसके लिए भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको फॉर्म जो है वो दिया हुआ है, सिंपली उस फॉर्म को आप फिल कीजिएगा और पेमेंट जो है उसका प्रोसीड वहां पे कर दीजिएगा और अकॉर्डिंगली आप दिसंबर 2024 के एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करना जो है वो स्टार्ट कर दीजिएगा, राइट। चलिए, तो इसके बाद में भाई साहब आते हैं हमारे सबसे मेन वाले मुद्दे के ऊपर। से क्या है हमारा मुद्दा यहाँ पे, मुद्दा ये है कि जून 2024 का हमारा एग्जाम जो है वो हुआ, ठीक है। अब इसके बाद में यहाँ पे सिचुएशन क्या हो सकती है, क्या यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है जिसकी वजह से आपका एक साल जो है वो बर्बाद हो सकता है। सबसे पहला सर, आप ना एकदम हो गए हो लीनियंट, दिमाग में थॉट आपके चल रहा है, सबसे पहले तो मैं पंचायत की जो सीरीज है ना उसको करूँगा, बोले भाई साहब खत्म। वो हो जाने के बाद में मैं डेडपूल और वॉल्वरिन वाली जो मूवी है ना उसकी एडवांस बुकिंग जो है वो करवा के आ गया हूं और बढ़िया तरीके से मैं जाके क्या करने वाला हूं वो भी देखने वाला हूं दोस्तों के साथ में, ठीक है। इंडिया और पाकिस्तान का मैच जो है वो तो कल मैंने बहुत ही बढ़िया तरीके से रात को बारह बजे तक देखा और फिर इसके बाद में पूरा वर्ल्ड कप जो होगा ना वो तेरा भाई एकदम बढ़िया तरीके से देखेगा। क्यों सब बोले रिजल्ट जो अपना आने वाला है वो आएगा कब, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त को। तब तक तेरा भाई क्या है एकदम free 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 free, right. ऐसा ही कुछ सोच रहे हो ना भाई साहब। Let me tell you one thing, क्या कि आ, <laughs> सर बोले आपको हमें डराने के अलावा कोई और काम नहीं है क्या? तो वह सब याद कीजिएगा, CSWT में जब मैंने प्रिपरेशन आपको करवाना स्टार्ट किया था तभी मैंने आपसे कहा था कि पहले दिन से लेके जब तक कि सीएस की डिग्री आपके हाथ में नहीं आ जाती है मैं आपका साथ और आपका पीछा छोड़ने वाला नहीं हूं, ठीक है। रियलिटी चेक जो है वो यहाँ पे अपन करते हैं। जून 2024 में आपने एग्जाम जो है वो दिया, राइट। अब एग्जाम जो है वो या तो आपने एक ग्रुप का दिया होगा और या तो फिर आपने बोथ ग्रुप का दिया होगा। बोले हाँ सर। अब ऐसे केस में आपका एग्जाम जो है, आपका ऐसा मानना है कि आपका एग्जाम बहुत ही बढ़िया तरीके से गया, तो आप ऐसे केस में क्या करेंगे, अगले ग्रुप का प्रिपरेशन करेंगे। भाई साहब सर मैं सोच रहा था कि रिजल्ट जो है वो मेरा यहाँ पे आ जाता है, पच्चीस अगस्त को आएगा रिजल्ट, तो उसके बाद में प्रिपरेशन करना जो है मैं स्टार्ट कर दूँगा। You are wasting your time. Why? बहुत सिंपल सी बात है भैया, एक बात बताओ, क्या जब हम किसी भी प्रोफेशनल एग्जाम की बात करते हैं तो क्या आप वहाँ पे गारंटी दे सकते हो क्या कि आप जैसा रिजल्ट सोच रहे हो वैसा ही आने वाला है? आंसर is no sir, ऐसा तो नहीं होगा सर। तो अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर मैं ये करूँगा ना कि अगर मान लीजिए भगवान ना करे कि ऐसा कुछ हो, लेकिन अगर मैं एग्जाम में फेल हो जाता हूँ तो मैं इसी ग्रुप का एग्जाम दोबारा दे दूँगा। क्यों टाइम वेस्ट करना है मेरे भाई?
बहुत ध्यान से सुनिएगा कि अगर आपने एक ग्रुप का एग्जाम दिया था और अगर आपका मानना है कि एग्जाम आपका बहुत ही अच्छा गया है और आप इसमें पास होने वाले हैं, तो अभी अगर आपने अगले ग्रुप का प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दिया तो इसमें क्या गलती है, इसमें क्या प्रॉब्लम क्या है इस चीज के अंदर? आपको यहाँ पे प्रिपरेशन करने के लिए जून महीने से लेके अगर मैं बात करूँगा तो दिसंबर तक का टाइम जो है वो यहाँ पे आपको मिलेगा। गॉट द पॉइंट. इसको भी अगर मैं डिवाइड कर दूँ, आपने कहा ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त को आपका रिजल्ट जो है वो आने वाला है, राइट सर? यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो अराउंड 80 डेज का समय आपके पास में है। क्या ये 80 दिन का समय आप बर्बाद कर दोगे? मान लो एक बार के लिए कि आपने ये 80 डेज का टाइम जो है वो बर्बाद कर भी दिया, ये सोच के कि रिजल्ट को आने देते हैं, तब देखेंगे क्या होता है क्या नहीं होता है और उसके हिसाब से प्रिपरेशन करना स्टार्ट करेंगे, राइट। तो मेरा ये कहना है कि अगर आपने एक ही ग्रुप का एग्जाम दिया था और गलती से आपको ये पता चला कि अगस्त में आपका एग्जाम जो है वो पास नहीं हुआ, और अगर आप ये सोच रहे होंगे कि मैं यहाँ पे वापस से उसी ग्रुप का प्रिपरेशन करना स्टार्ट करूँगा और दिसंबर में भी वही एग्जाम दूँगा, सर फिर तो ये आपका एक नहीं डेढ़ साल खराब हो गया। इसके पहले जो आपने सिंगल ग्रुप का प्रिपरेशन किया था, छह महीने पिछले वाले गए, ये 80 दिन जो थे अगले वाले वो आपने अभी निकाल दिए, ढाई महीने का समय, और जो बोले भाई साहब ये वाला समय था वो भी आपने क्या कर दिया, उसी चीज को पढ़ने में वेस्ट कर दिया जिसके लिए आप ऑलरेडी पढ़ाई जो है वो वहाँ पे कर रहे थे। तो क्या करना चाहिए सर? करना ये चाहिए कि अभी जून महीने से लेकर जो आपका अगस्त का महीना होगा, 25 अगस्त तक का जो टाइम आपके पास में है, यानी कि जो 80 दिन का समय यहाँ पे आपके पास में है, अगला जो ग्रुप आपका है इसकी पढ़ाई करना क्या कर दो, स्टार्ट कर दो। गॉट द पॉइंट. क्या होगा सर, ये 80 दिनों में आपका अच्छा खासा सिलेबस जो है अगले वाले ग्रुप का ये आपका कंप्लीट हो चुका होगा, प्रिपेयर जो है वो यहाँ पे हो चुका होगा, और 25 तारीख को अगर भगवान की दया से, दोस्तों की दुआ से आपका रिजल्ट अच्छा आ जाता है तो सोच के देखिए कि 190 दिन के लिए जब आपने अगले ग्रुप के लिए प्रिपेयर किया होगा तो दिसंबर में आप पूरे कॉन्फिडेंट रहेंगे कि आप अपना अगला ग्रुप जो है उसको क्या करेंगे, निकाल देंगे। लेकिन मान लीजिए कि अगर ऐसा हो जाए कि इस दिन आपका रिजल्ट क्या आ गया, नेगेटिव आ गया, ठीक है, नेगेटिव रिजल्ट आने के बाद में अगर उसी ग्रुप का फिर से प्रिपरेशन कर रहे हो, इसका मतलब ये हुआ या तो ये वाला समय बर्बाद कर रहे हो और या तो फिर जब आपने इसके लिए प्रिपरेशन पहले किया था वो समय आपने बर्बाद किया। तो क्या करना चाहिए, अगर आप अभी से जून से ही पढ़ाई करना स्टार्ट कर देते हैं तो आप यहाँ पे अगले 190 दिनों में प्रिपरेशन करके बोथ ग्रुप का जो एग्जाम होगा वो यहाँ पे बढ़िया तरीके से दे सकते हैं। गॉट द पॉइंट सर? जो अगला ग्रुप आपका है उसका प्रिपरेशन लगभग आपका इन दिनों में हो जाएगा। ये हो जाने के बाद में जो आपका पहले वाला ग्रुप था जिसमें आप एग्जाम फेल कर चुके थे सर, उसमें आपको सिर्फ रिवीजन करना होगा। और मेरा यह मानना है कि सिर्फ 190 दिन नहीं, जब आप यहाँ पे अपना बेस स्ट्रॉन्ग कर चुके हो तो आपके पास में इतना लंबा समय था बोथ ग्रुप का प्रिपरेशन करने के लिए, और अब आप यहाँ पे बोथ ग्रुप का प्रिपरेशन भी कर सकते हैं। और ये बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्या कि अगर गलती से यहाँ पे फेल हो गए, इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपने ऊपर फेलियर का ठप्पा जो वो लगा लें और आप जिंदगी में कभी आगे ना बढ़ पाए। मैं तो ये कहूँगा कि ये आपको बहुत ही बढ़िया चांस मिला है दिसंबर वाले एग्जाम में दोनों ग्रुप का एग्जाम देने का और ऑल इंडिया रैंक जो है उसको सिक्योर करने का। ये मान के मत चलना कि आप यहाँ से पढ़ाई को स्टार्ट कर रहे हो, ये मान के चलो कि आपने पढ़ाई पहले ही स्टार्ट कर दिया था, जून वाले में आपने एक्सपीरियंस लेने के लिए एक एग्जाम जो है वो देके देखा था और अब बोले भाई साहब यहाँ पे एकदम बारी आ चुकी है कि मैं बोथ ग्रुप का एग्जाम जो है वो दिसंबर में दूँगा और अपने जो मार्क्स हैं ऐसे लेके आऊँगा कि मुझे ऑल इंडिया रैंक जो है वो यहाँ पे हासिल हो जाए। समझ में आई मेरी बात? तो भाई साहेब ध्यान दीजिएगा, ये जो स्टार्टिंग के आपके 80 डेज का समय है सर, 90% बच्चे जो हैं वो यही काम करते हैं कि उस समय को वेस्ट करते हैं अपने आप को या तो ओवर कॉन्फिडेंट करके कि मैंने जी तोड़ मेहनत करी है और अब टाइम है मेरा क्या करने का, रिलैक्स करने का। भाई साहेब तुम्हारा रिलैक्स करने का समय तब तक नहीं आएगा जब तक तुम सीएस की डिग्री जो है उसको हासिल नहीं कर लेते। जब तक तुम अपने नाम के सामने सीएस का प्रीफिक्स जो है वो नहीं लगा लेते हो तब तक गलती से भी ये सोच के मत बैठ जाना कि अब मैं रिलैक्स कर लेता हूं। गॉट द पॉइंट? क्योंकि हो सकता है कि उसकी वजह से आपका पूरा एक साल जो है वो क्या हो जाए, बर्बाद हो जाए। अंडरस्टूड द पॉइंट? तो क्या करेंगे भाई साहब, आपको यहाँ पे ये 80 दिन का जो है इसका फायदा उठाना है। आपका जो अगला ग्रुप होगा इसकी प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दो। क्लासेस आपके पास में ऑलरेडी है और या फिर आपके पास में लाइव क्लास का एक्सेस होगा वो आप ज्वाइन कर लीजिएगा। गॉट द पॉइंट? चार से पांच घंटे के आपके वीडियो क्लासेस आपको देखने हैं, दो घंटे का आपको सेल्फ स्टडी करना है, साथ में जो आपका राइटिंग प्रैक्टिस होगा वो भी आपको करना होगा। फिर इसके बाद में जो आपका पहले वाला ग्रुप है, अगर आपको ऐसा लगता है कि सर मेरा थोड़ा सा डामाडोल है तो उसका रिविजन जो है वो आप यहाँ पे करते रहिए साथ ही साथ में, ठीक है। चलिए फिर इसके बाद में अगर मैं बात करूं, सर बोले मेरा जो एग्जाम है वो बहुत ही बुरा गया था सर। जब आपको ये पता है कि बहुत ही बुरा गया था तो ऐसे केस में आपको क्या करना चाहिए, shall give both group in the December 2024 है और अभी के अभी नोट कर लो भाई साहब, आपके पास में पूरे 190 दिनों का समय जो है वो यहाँ पे है, 190 दिन का समय है और आप बोथ ग्रुप का प्रिपरेशन बहुत ही बड़े तरीके से कर सकते हो, ठीक है। और कुछ बच्चे यहाँ पे कहेंगे कि सर मैं तो सेम ग्रुप जो है वही दोबारा देना चाहूंगा। मेरा कहना है कि क्यों मेरे भाई, why do you want to waste the time? कम से कम अगर मैं बात यहाँ पे करूंगा, आपने नवंबर 23 से प्रिपरेशन करना स्टार्ट किया होगा मिनिमम। गॉट द पॉइंट? नवंबर 23 से लेके आपने जून 24 तक ऑलरेडी प्रिपरेशन कर लिया है। अगर देखेंगे तो छह महीने का प्रिपरेशन यहाँ पे हो चुका है। आप कह रहे हो कि मैं और छह महीने का समय यहाँ पे लगाऊंगा और मैं दिसंबर में सेम ग्रुप देने की बात कर रहा हूं, ये तो बीकॉम वाले से भी गए गुजरे वाली बात हो गई। तो मेरा आपसे भी यहाँ पे क्या कहना है कि आपको दिसंबर के अंदर जो दोनों ग्रुप का एग्जाम है वो देने का कोशिश यहाँ पे करना चाहिए। गॉट द पॉइंट? तो आपको भी अभी से क्या करना चाहिए, पढ़ाई जो है वो अपनी स्टार्ट कर देनी चाहिए। फिर इसके बाद में अगर मैं बात यहाँ पे करूंगा, सब बोले मैंने तो क्या किया था, बोथ ग्रुप का एग्जाम जो है वो यहाँ पे दिया था। अब आपके सामने भी तीन सिनेरियो होंगे। पहला, सब बोले मस्त पेपर गया सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तुम चिल मारो मेरे भाई।
कोई टेंशन नहीं। अगर तुम्हारा बोलना है कि तुम्हारा पेपर जो एकदम बढ़िया गया था तो तुम यहाँ पे चांस ले सकते हो, अगले 80 दिन जो है वो एंजॉय कर सकते हो। लेकिन अगर बोले सर किसी का कहना है कि थोड़ा सा बिगड़ गया था, तो आपको भी यहाँ पे फिर से स्टार्ट जो है वो कर देना चाहिए। और अगर आपका कहना है कि एक ग्रुप जो है वो बहुत ही अच्छा गया, पास हो जाऊँगा, पक्की बात है, लेकिन एक ग्रुप जो है वो यहाँ पे बिगड़ गया है, तो ऐसे केस में अगेन मेरे भाई धीरे धीरे आपका जो रिविजन है वो आपको यहाँ पे स्टार्ट रखना चाहिए। गॉट द पॉइंट और आपको इस स्ट्रेटेजी के हिसाब से यहाँ पे आगे बढ़ना चाहिए। 190 दिन का आपका यहाँ पे समय है। रिजल्ट आने के पहले अगर मैं बात करूँगा तो 80 डेज का टाइम आपके पास में है। रिजल्ट के बाद में अगर अपन बात यहाँ पे करेंगे तो 110 दिन का समय जो है वो आपके यहाँ पे आपके पास में है। ठीक है, फिलहाल क्या करेंगे, अगर आपका सिर्फ एक ही ग्रुप का प्रिपरेशन आपको करना है तो आप सिर्फ इतना ही फॉलो यहाँ पे करेंगे। अगर आप बोथ ग्रुप जो है वो दिसंबर में प्लान कर रहे हो तो ऐसे केस में आपको ये दोनों काम जो है वो यहाँ पे प्लान करने चाहिए। मतलब क्या हुआ, सब बोले सबसे पहली बात जो अगला ग्रुप हमारा है उसका प्रिपरेशन करेंगे फुल फ्लेज वाला क्लासेस के साथ में, और जो बोले भाई साहब आपने ऑलरेडी प्रिपरेशन किया हुआ था उसका जो प्रिपरेशन है वो धीरे धीरे आप चालू रखेंगे ताकि सफा चट ना हो जाए, हल्का हल्का रिवीजन जो यहाँ पे आपका होते रहना चाहिए। फिर इसके बाद में थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर तक आप अपना सिलेबस उसको क्या करेंगे, कंप्लीट करेंगे दोनों ग्रुप का। नवंबर वाले महीने में आपको करना होगा रिवीजन, और दिसंबर का जो महीना आपका होगा उसमें मैराथन हो गया, लाइव आपके जो क्विज वगैरह होते हैं वो सब आपकी चीजें हो गई, वो सब आपका हो जाने के बाद में फिर आप क्या करेंगे, अपना एग्जाम जो है वो यहाँ पे देंगे। गॉट द पॉइंट अगर ये स्ट्रेटजी को आप फॉलो करते हैं तो बिलीव मी गाइस आपका समय जो है वो एक दिन भी वेस्ट नहीं होगा। और अगर आपने ये जो 80 दिन है स्टार्टिंग के रिजल्ट आने के पहले के, ये आपने बर्बाद कर दिए, तो इस बात की भी नौबत आ सकती है कि आप ये कहें मैं दिसंबर में एग्जाम नहीं दूंगा, मैं जून 25 के लिए प्रिपेयर जो है यहाँ पे कर रहा हूँ और वहां पे मैं ऑल इंडिया रैंक जो है लेके आऊंगा। झूठी सांत्वना जो है वो आप अपने आप को देने की कोशिश करेंगे। गॉट द पॉइंट एक्सट्रीमली सॉरी अगर किसी को मेरी ये बातें जो है बुरी लगी होंगी, लेकिन आपका बड़ा भाई होने के नाते मेरी ये जिम्मेदारी बनती है कि मैं आपको सच्चाई से अवगत कराऊं और ये रियलिटी चेक जो है वो आपको यहाँ पे मैं करवा के दूं। गॉट द पॉइंट मिलते हैं किसी और वीडियो के अंदर। Till then take care, bye bye and love you.